नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी SBI bank में सेविंग अकाउंट है और आपने होम ब्रांच में जाके ATM card के लिए फॉर्म जमा कर दिया है, फिर भी आपको ATM card नहीं मिल रहा है, तो अब आप ऑनलाइन 2 मिनट के अंदर SBI का वर्चुअल डेबिट कार्ड जनरेट कर सकते हो। इस पर मैंने एक अलग से डिटेल से वीडियो बना दिया है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन उसी वीडियो को देख के बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि यहाँ पर तो 3 प्रकार के वर्चुअल डेबिट कार्ड शो हो रहे हैं। पहला है रुपे का, दूसरा है मास्टर का और तीसरा है वीज़ा का। तो तीनों में से बेस्ट कौन सा रहेगा? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको अगर एक शब्द में आंसर दूं तो तीनों ही बेस्ट है। जो आपको सही लगता है आप तुरंत से जनरेट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको कुछ पॉइंट बता देता हूं जो कि मैंने नोटिस किया है। तो आपको तीनों में से जो भी सही लगता है आप उसको तुरंत से जनरेट कर सकते हो, क्योंकि तीनों ही कार्ड का जो जारी करने का चार्ज होता है वो नील है, और जो एनुअल मेंटेनेंस चार्ज होता है वो भी नील है। और आप तीनों ही कार्ड से ATM machine से कैश नहीं निकाल सकते। जो कुछ भी करना है आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना है। और तीनों ही कार्ड से आप इंडिया के साथ साथ आप इंडिया के बाहर भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो। और जो भी ट्रांजैक्शन करोगे ऑनलाइन वो तीनों ही कार्ड में आपको सेम मिलेगा। बाकी जो रिवॉर्ड्स पॉइंट है और बोनस पॉइंट है आपको तीनों ही कार्ड में सेम देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड जनरेट होता है तो आप किसी भी UPI application में जाके और इस कार्ड की डिटेल्स फिलअप करके आप UPI pin बना सकते हो, ताकि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सको। जैसे कि मोबाइल रिचार्ज हो गया, बिल का पेमेंट हो गया। तो जिस भी प्लेटफॉर्म को आप यूज करते हो वो लोग आपसे 1 रुपये, 2 रुपये, 3 रुपये, 4 रुपये इस प्रकार से चार्ज करते हैं। आजकल जितने भी एप्लीकेशन है UPI वाले सभी लोग चार्ज करने लगे हैं। एक और बात आपको ध्यान में रख लेना है, और ये मैंने नोटिस किया है कि अगर आप किसी का इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करते हो डायरेक्ट आप इलेक्ट्रिसिटी के पोर्टल में जाके और आप इस कार्ड के थ्रू पेमेंट करोगे, इस कार्ड की डिटेल्स फिलअप करके, तो ऐसा भी मैंने देखा है कि जो वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड होता है, अगर आप इनके थ्रू डायरेक्ट पेमेंट करोगे तो वो लोग पर ट्रांजैक्शन चार्ज 5 से 6 रुपये एक्स्ट्रा लेते हैं। तो ये अलग अलग स्टेट के ऊपर डिपेंड्स करता है। लेकिन जो रुपे कार्ड होता है अगर आप इसकी डिटेल्स फिलअप करके पेमेंट करोगे तो ये फ्री रहता है। तो दोस्तों एक पॉइंट और बताना ज़रूरी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो NFC enable होता है, फ़िलहाल तो आप रुपे वर्चुअल डेबिट कार्ड के थ्रू इनेबल नहीं कर सकते। अगर आपको ज़रूरत है NFC की तो आप मास्टर का या फिर वीज़ा का कार्ड ले सकते हो, क्योंकि इन्हीं कार्ड के थ्रू आप NFC अपने मोबाइल फ़ोन में इनेबल कर सकते हो। मेरे लिए तो इतना ये ख़ास नहीं है, क्योंकि आजकल सभी लोग UPI use कर रहे हैं और मैं भी कर रहा हूँ। बाकी तीनों ही कार्ड का मैंने पॉइंट बाय पॉइंट बता दिया है, तीनों ही कार्ड अच्छे हैं। जो भी आपको सही लगता है आप उसको जनरेट कर सकते हो और कोई भी चार्ज वगैरह तो है नहीं।